नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल firstinvestment पे and I am your mentor shivansh bhasin। आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं IPO रिलेटेड टॉपिक्स। सो यस, हम लोग देख रहे हैं कि IPO में सबसे ज़्यादा हाइप है इस मार्केट पे एंड हम लोग देख रहे हैं कि लगातार हर बार हम लोग देख रहे हैं कि बहुत बढ़िया बढ़िया IPO लिस्ट हो रही है मार्केट पे। सो IPO में आपको कैसे ट्रेड करना चाहिए, आप कैसे अप्लाई कर सकते हो IPO के लिए एंड सिंपल स्टेप, मतलब within a minute you can apply in IPO। So पूरा का पूरा स्टेप आपको Groww App के थ्रू बताया जाएगा एंड यहाँ पर एक सिंपलेस्ट है जिसके थ्रू आप विद इन अ मिनट आप कोई भी IPO को बाय कर सकते हो और अप्लाई कर सकते हो। सो, करना क्या है, आप Groww App ओपन करेंगे, आप इस इंटरफेस पे आ जाएंगे। आप इस इंटरफेस पे आएंगे, आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ पर एक IPO का सेक्शन दिख जाएगा। आपको IPO के सेक्शन पे क्लिक करना है एंड आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो अवेलेबल है, जो अभी करंट IPO आया हुआ है वो आपको ओपन में शो करने लगेगा। जो अपकमिंग IPOs हैं वो भी आपको शो करने लगेंगे एंड जो रिसेंटली क्लोज्ड हुए हैं IPO वो तक आपको शो करने लग जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, मैं अभी वीडियो अपलोड कर रहा हूँ ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को एंड आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Barbeque Nation का IPO लिस्ट हुआ है। सो Barbeque Nation का IPO आ चुका है और ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ मार्च तक ही आप इस पे अप्लाई कर सकते हो। तो आप क्या कर सकते हो, आप Barbeque Nation के नीचे आपको व्यू डिटेल्स दिख रहा होगा, आपको सिंपली इसे क्लिक करना है। आपको बता देगा कि ये कंपनी लिस्ट कब हो रही है, सेवेंथ ऑफ अप्रैल को। इशू साइज़ क्या है, फिफ्टी लाख, लॉट साइज़ क्या है, थर्टी का। एंड अगर आप इसका रेड हियरिंग प्रोस्पेक्टस भी देखना चाहते हो तो आप ओपन पे क्लिक करके इसका पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट रीड कर सकते हो एंड आपको बहुत इजीली सारी चीज़ें प्रोवाइड हो जाएंगी। सो आप यहाँ पे सारी चीज़ें पढ़ सकते हो ट्रेडिंग हियरिंग प्रोस्पेक्टस से रिलेटेड एंड यहाँ पर आपको सारी नॉलेज प्रोवाइड हो जाएंगी कि ये कंपनी करती क्या है और इसका आगे फ्यूचर पर्सपेक्टिव क्या है। ओके, सो अगर आपको कंपनी पसंद आती है तो simply you have to click for apply. आप जैसे ही अप्लाई में क्लिक करेंगे आपसे पूछा जाएगा कि आपको बिड लगानी है और आप मल्टीपल बिड्स भी लगा सकते हैं। सो ऑटोमेटिकली यहाँ पर आपको थर्टी शेयर्स दिखा रहा है एंड बिड प्राइस पे ऑटोमेटिकली फाइव हंड्रेड रुपीज़ लिखा हुआ है। आप नीचे देखेंगे तो आपको एक कट ऑफ प्राइस भी शो कर रहा होगा। आप उसे अगर क्लिक से हटाएंगे तो आप अपने मन का प्राइस डाल सकते हैं जो कि प्राइस बैंड में होगा। सो, मैं कट ऑफ प्राइस ही लगा देता हूँ। कट ऑफ प्राइस का मतलब क्या होता है कि जो प्राइस वो लोग सोच रहे हैं निकालने के बारे में, हमें बहुत इजीली वो अप्लाई के थ्रू मिल जाए। अब आप चाहते हो कि मैं एक बिड नहीं, मैं मल्टीपल बिड्स लगाना चाहता हूँ। सो आप नीचे देख सकते हैं राइट हैंड साइड में आपको ऐड बिड का ऑप्शन दिख रहा होगा। You just have to click that और आपका दूसरा बिड भी लग जाएगा ऑटोमेटिकली। आप थर्ड लगाना चाहते हैं तो आप दोबारा क्लिक कर सकते हैं ऐड बिड पे, तो आपके तीन बिड लग जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल अब आपको लगता है कि नहीं मैं दो बिड ही लगाना पसंद करता हूं, तो आप डिलीट बिड में जा सकते हैं जो कि लेफ्ट कॉर्नर में आपको नीचे शो कर रहा है एंड वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। अब आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपसे आपकी यूपीआई आईडी पूछी जाएगी। आपको अपनी यूपीआई आईडी डालनी है जो कि मेरा shivansh bhasin eight zero two at the rate S B I है। तो मैंने यहाँ पर अपनी यूपीआई आईडी डाल रखी है। आपको सिंपली यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपसे दोबारा एक बार कंफर्मेशन मांगा जाएगा कि आपने जो सेलेक्ट करा है वो क्या बिल्कुल सही है। अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो आप एडिट भी कर सकते हैं। अगर आपको एडिट नहीं करना तो आप नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर सकते हैं। आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपकी IPO रिक्वेस्टेड हो जाएगी एंड आपके अकाउंट से ऑटोमेटिकली जो अमाउंट है वो थोड़े टाइम पे ब्लॉक हो जाएगा। ठीक है, आपको सिंपली डन पे क्लिक करना है। आप जैसे ही डन पे क्लिक करेंगे अब आप देख सकते हैं कि अब Barbeque Nation के सामने आपको अप्लाई ऑप्शन शो नहीं कर रहा होगा, स्टेटस शो कर रहा होगा। सो आपको सिंपली स्टेटस को क्लिक करना है एंड आप राइट टॉप कॉर्नर पे देख सकते हैं आपको रिक्वेस्टेड दिखा रहा है। सो अभी रिक्वेस्टेड है मतलब यूपीआई पेमेंट ऑलमोस्ट 24 आवर्स ले लेगा एंड अगर आपके अकाउंट में बैलेंस होगा तो वो ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो जाएगा। सो बाय चांस अगर आपको लगता है कि मैं इन्वेस्ट नहीं करना चाहता अभी इस IPO में तो आप सिंपली क्लिक कर सकते हैं कैंसिल में। आप जैसे ही कैंसिल पे क्लिक करेंगे एंड कंफर्म कैंसिल करेंगे आपका ऑटोमेटिकली ये IPO कैंसिल भी हो जाएगा। तो सिंपल वे में आप with in a minute buy भी कर सकते हैं, विद इन अ मिनट आप उसे कैंसिल भी कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड नहीं हो उस IPO को बाय करने के लिए। सो इस Groww App ने बिल्कुल सिंपल वे में, बहुत ईजीएस्ट वे में इस प्लेटफॉर्म के अंदर आपको IPO को अप्लाई करने का बहुत ईजी ही तरीका बताया है। सो I think आप लोगों को मज़ा आया होगा एंड IPO या Groww App की मैंने पूरी सीरीज़ कैसे अकाउंट आप यहाँ पे लगा सकते हैं, कैसे अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, कैसे बाय या सेल कर सकते हैं शेयर्स को, म्यूचुअल फंड्स में आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, सारी की सारी वीडियोस मैंने बना रखी हैं जिसकी Playlist मैंने ऑलरेडी डाल रखी है। तो आप मेरी Playlist जाके देख सकते हैं या नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैं Playlist का लिंक डाल दूंगा जिसके थ्रू आप पूरा का पूरा Groww का फर्स्ट टू लास्ट वीडियोस तक पूरा देख के समझ पाएँ। एंड मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक भी डाल दूंगा अगर आपको अकाउंट ओपन करवाना है तो वहाँ पर ईजीएस्ट वे में आप अकाउंट ओपन करवा सकते हैं उस लिंक को क्लिक करके। सो I hope मैंने आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन IPO से रिलेटेड प्रोवाइड करवा दी होगी। एंड अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो आप इस Groww App में अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं और यहाँ पर आप लोगों को बहुत नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन डेफिनेटली प्रोवाइड होगी।
तो चलिए मैं shivansh bhasin मिलता हूँ आप लोगों से और नई अगली वीडियो पे, और इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाते रहूँगा। मैं कोशिश करूँगा Groww App में नए नए फीचर्स आए तो मैं उनकी भी डेडिकेटेड वीडियोस आप लोगों के सामने प्रेजेंट करूँ। सो मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।